तो हम लोग बात करने वाले सुबह मैच जो होने वाला है टी के आर और एस के एन के बीच में, और सी पी एल का मैच जो सुबह में होने वाला है साढ़े चार बजे। उसके बाद में आ, बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ब्रेन लारा स्टेडियम में ये पिच रिपोर्ट की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। पिच रिपोर्ट क्या है? पिच रिपोर्ट देखो, ब्रेन लारा स्टेडियम में मैच होने वाला है और ब्रेन लारा स्टेडियम में होता क्या है कि वहाँ पे स्पिनर को मदद मिलता है और एवरेज स्कोर की बात करें तो वहाँ पे 128 से लेकर 150 के बीच में रहता है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो क्वालिटी स्पिनर है वो विकेट लेके जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टी के आर के प्लेयर के बारे में। सबसे पहले आते हैं सुनील नारायण, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड प्लेयर है। मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा रन और आपको विकेट भी लेके जाता है और हालिया फॉर्म इसका भी अच्छा चल रहा है। बीच में थोड़ा सा फॉर्म ख़राब हुआ था लेकिन अब ये फॉर्म में आ गया है और अच्छा खासा हिट भी कर रहा है और विकेट भी ले रहा है। मस्ट पिक रहेगा, जरूर आप अपनी टीम में ट्राई कीजिए। सी बी सी भी बनाया जा सकता है इसको। और बात करते हैं सेकरी पेरिस का, तो उतना कुछ खास प्लेयर है नहीं, इसको एक्सपीरियंस भी उतना नहीं है बहुत सारे लीगों का और हालिया फॉर्म भी उतना कुछ खास नहीं है, आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं के के कार्टी का, तो उतना कुछ प्लेयर ठीक ठाक है, हालिया फॉर्म थोड़ा बहुत ठीक है, लेकिन हाँ एक्सपीरियंस नहीं है और मोस्ट ऑफ द टाइम अपना विकेट फेंक के चला जाता है। और यहाँ पे स्पिनर को काफ़ी मदद मिलता है, तो सामने तबरेज़ शामसी और है तो इसको निपटा सकता है आसानी से, और सामने क्वालिटी बॉलर भी है बहुत सारा, तो इसको आसानी से निपटा आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं निकोलस पूरन का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड प्लेयर है। मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा रन बना के जाता है और विकेट कीपिंग करता है, उसका अलग से एडवांटेज मिलता है। मस्ट पिक रहेगा, जरूर अपनी टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं किरण पोलार्ड का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन हाँ हालिया फॉर्म इसका कुछ खास चल नहीं रहा है और इसका क्या है कि बैटिंग ऑर्डर थोड़ा काफ़ी नीचे है और बॉलिंग करा नहीं रहा है, तो उसलिए थोड़ा सा एवरेज पिक ही रहेगा, तो आसानी से इसको छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं टिम डेविड का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड बैट्समैन है। इसके साथ दिक्कत ये है कि इसका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, इसके वजह से थोड़ा सा इसको प्रॉब्लम है, नहीं तो प्लेयर बहुत टैलेंटेड है और बहुत हिट भी लगाता है, कम बॉल में ज़्यादा रन बनाने के लिए जाना जाता है, लेकिन हाँ इसका बैटिंग ऑर्डर नीचे है तो आसानी से इसको छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं एंड्रे रसेल का, तो काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड ऑलराउंडर है। मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा रन और विकेट लेके जाता है, काफ़ी सारे लीगों का एक्सपीरियंस है, मस्ट पिक रहेगा, जरूर आप अपनी टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं अकील हुसैन का, तो अगर यहाँ इस पिच पे स्पिनर को मदद मिलता है तो फर्स्ट बैटिंग अगर इसका आते हैं टी के आर का, तो अच्छा खासा अगर रन बन जाता है तो सेकेंड इनिंग में अच्छा खासा विकेट भी ले सकता है। लेकिन हाँ स्पिनर को यहाँ मदद मिलने की वजह से फर्स्ट बॉलिंग में भी ये अच्छा रहेगा, मस्ट पिक रहेगा, जरूर अपने टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं जोशुआ लिटिल का, तो प्रेशर को उतना तो मदद मिलता नहीं है, लेकिन हाँ इसका एक फ़ायदा ये है, इसका एडवांटेज ये है कि जोशुआ लिटिल डेथ में बॉलिंग कराता है और डेथ में मोस्ट ऑफ द टाइम कोई भी बॉलर हो विकेट लेता है। मस्ट पिक जो अपने टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं क्रिस जॉर्डन का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड ऑलराउंडर है। हालांकि अभी बैटिंग उतना आ नहीं रहा है, लेकिन हाँ बॉलिंग से most of the time wicket लेके जाता है और फर्स्ट बैटिंग आता है तो भी ट्राई किया जा सकता है, सेकंड बैटिंग दोनों कंडीशन में ट्राई किया जाता है। मस्ट पिक रहेगा, जरूर अपनी टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं डब्ल्यू सलमान खेल का, तो ये प्लेयर अच्छा है और most of the time wicket उतना ज़्यादा लेता नहीं, विकेट टेकर नेचर का बॉलर है नहीं। हाँ लेकिन डेथ में बॉलिंग करा रहा है, कभी कभी टीम इसको बॉलिंग इसका ओवर तो कट जाता है, लेकिन हाँ डेथ में मिलता है तो उसके वजह से थोड़ा बहुत ठीक ठाक पिक रह जाता है, लेकिन हाँ इसको आसानी से छोड़ा जा सकता है। अब बात करते हैं एस के एन के बारे में, तो एंड्रे फ्लेचर की बात करते हैं, हालिया फॉर्म इनका कुछ खास उतना चल नहीं रहा है और हाँ फर्स्ट बैटिंग में अगर आता है कि पिच पे मूवमेंट नहीं मिलेगा और स्लो पिच नहीं है, बैट्समैन के मुफीद टीम है, बैट्समैन के मुफीद ये पिच है, अच्छा खासा रन बनेगा, पिच रिपोर्ट आएगा तो पता चल जाता है पिच देख के, तो उस समय ट्राई किया जा सकता है, नहीं तो आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं इविन लेविस का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड प्लेयर है, हालिया फॉर्म इसका आ गया है, वापस आ गया है और मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा रन बना के जा रहा है। हालिया फॉर्म भी इसका ठीक ठाक चला है, मस्ट पिक ज़रूर अपने टाइम में ट्राई कीजिए इसको। बात करते हैं मिकेले लुइस का, तो उतना कुछ खास एक्सपीरियंस भी नहीं है और बहुत सारा लीग खेला भी नहीं, हालिया फॉर्म भी उतना कुछ खास नहीं, आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं कैले मार्स का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड बैट्समैन है, लेकिन हाँ ये थोड़ा हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है, मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा खासा कर देता है, कभी कभी अपना विकेट फेंक देता है, तो इस बीसी के कैटेगरी में रह सकता है, ठीक ठाक प्लेयर है, मस्ट पिक रहेगा, जरूर अपनी टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं जो जोशुआ डा सिल्वा का, तो उतना कुछ खास एक्सपीरियंस नहीं है और हाँ हालिया फॉर्म भी इतना ज़बरदस्त नहीं है कि उनको आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं रेली रूसो का, हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है, लेकिन हाँ प्लेयर ठीक है, लेकिन हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है, कभी चलेगा कभी आउट हो जाएगा। और यहाँ पे प्रॉब्लम ये भी है कि इसका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, तो इसको आसानी से छोड़ा जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बात करते हैं डोमिनिक ड्रैक्स का, तो काफ़ी टैलेंटेड और बेहतरीन ऑलराउंडर है, most of the time wicket भी लेता है और हाँ रन भी बना के जाता है अगर बैटिंग आ गया तो। लेकिन हाँ इसका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है तो ये इसके लिए थोड़ा प्रॉब्लम है। फिर भी इसको अगर फर्स्ट बैटिंग आता है इसका तो ट्राई किया जा सकता है, नहीं तो आसानी से छोड़ा जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं। बात करते हैं रेयान जॉन्स का, तो इसका एक आध ओवर तो काट ही लिया जाता है, एक आध ओवर मिलता है, लेकिन हाँ टीम को पता नहीं क्या विश्वास है इसको कि डेथ में इसको बॉलिंग दे रही है, तो उस समय अगर विकेट ले ले तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन उतना कुछ विकेट टेकर नेचर का बॉलर है नहीं, आसानी से छोड़ा जा सकता है और बैटिंग भी इसका काफ़ी नीचे है तो आसानी से छोड़ा जा सकता है। बात करते हैं अस्मेद नेट का, तो उतना कुछ खास प्लेयर है नहीं, टी टेन में खेलते रहता है, लेकिन हाँ ये तो बड़े टीम के अगेंस्ट इतना कुछ खास इसको एक्सपीरियंस है नहीं खेलने का, तो मोस्ट ऑफ द टाइम एक आध विकेट ले लेगा, नहीं तो वो भी नहीं लेगा, छोड़ा जा सकता है आराम से। बात करते हैं तबरेज़ शम्सी का, काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड बॉलर है, मोस्ट ऑफ द टाइम अपने बॉल को टर्न कराता है, अगर आता है तो पिच स्लो है और पिच पे टर्न मिलेगा तो उस समय तो विकेट का भरमार लगा देता है कभी कभी अगर टर्न लेता है पिच पे तो। मस्ट पिक रहेगा ज़रूर अपने टीम में ट्राई कीजिए। बात करते हैं एनसी नोटजी का तो काफ़ी बेहतरीन और टैलेंटेड बॉलर है, most of the time wicket लेता है, काफ़ी बेहतरीन प्लेयर है, काफ़ी सारे लोगों का एक्सपीरियंस है। मस्ट पिक रहेगा ज़रूर अपने टीम में ट्राई कीजिए। तो ये रहेगा आज का PREDICTION. आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा Telegram link, वहाँ जहाँ ज्वाइन कर लीजिए। लास्ट मोमेंट का सारा अपडेट वहीं पे मिलता है। Thank you.